मित्रों, इस वीडियो में बताए गए सभी तांत्रिक साधनाएं एवं क्रियाएं सिर्फ जानकारी के उद्देश्य से दी जा रही हैं। अगर आप एक सामान्य व्यक्ति हैं तो आप भूलकर भी इन सभी साधनाओं के चक्कर में न पड़े। माता भगवती की पूजा करें और सामान्य जीवन यापन करें। मित्रों, मैं जिन साधनाओं का उल्लेख करने जा रहा हूं, यह किसी भी गृहस्थ को नहीं करनी चाहिए। कोई साधु या साधक जो सिद्ध है वो ही इसे कर सकता है, वो भी साक्षात अपने गुरु के संरक्षण में रहकर करे, क्योंकि बात केवल एक भूत या प्रेत की होती तो शायद कंट्रोल हो भी जाए। अगर सारा मसान जाग गया तो वो किसी के भी बस की बात नहीं होगी, क्योंकि वो समय और स्थान उनका होगा। मित्रों, शमशान साधना क्या है, शमशान साधना कैसे किया जाता है और इसकी पूजा कैसी होती है, इन सभी सवालों के जवाब आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। मित्रों, साधनाएं कई प्रकार के होते हैं। साधना व्यक्ति को अष्ट पाशों से मुक्त करने के साथ साथ भय रहित और दृढ़ बनाती है। साधना करने के बाद व्यक्ति निर्भय होकर संसार में कहीं भी घूम सकता है। भूत प्रेत आत्मा ये सभी उसके अधीन रहते हैं। जो व्यक्ति इस शमशान साधना को करने में सफल हो जाते हैं, उनको काम, क्रोध, भय, घृणा, जुगुप्सा कभी परास्त नहीं कर सकते। इस साधना के बाद व्यक्ति को आत्मज्ञान प्राप्त हो जाता है। मित्रों, श्मशान दस प्रकार के होते हैं। सफेदा, यमदंड, सुकिया, फुलिया, हल्दिया, कामेदिया, मिचमिचिया, किकदिया, सिलासिलिया, पिलिया। यह एक प्रकार की दस प्रेत शक्तियां हैं जो काफी उग्र होती हैं। इन्हीं दस शक्तियों से प्रेत, पिशाच, भैरव, बेताल आदि के मंत्र सिद्ध किए जाते हैं। इसे मशान जगाना कहा जाता है। श्मशान के अधिष्ठाता धूम्रलोचन को माना जाता है, जो प्रेत पिंड चिता से पकता हुआ मांस भोजन के रूप में लेते हैं। मशान जगाना यह अभिचारिक प्रयोग है जो बहुत ही कठिन काम है, इसलिए आप इसके चक्कर में न पड़े तो ही अच्छा रहेगा। मित्रों, शमशान साधना को अष्टमी, चतुर्दशी, अमावस्या, पूर्णिमा, शनिवार और मंगलवार से करनी चाहिए। यदि पूर्णिमा अमावस्या के दिन मंगलवार या शनिवार हो तो सबसे उत्तम माना जाता है। यदि कोई अघोरी इस साधना को करता है तो उसे मुहूर्त से कोई लेना देना नहीं होता है, परंतु सामान्य साधकों के लिए मुहूर्त में ही करना चाहिए। साधना भोग के लिए कुछ भी लिया जा सकता है, क्योंकि श्मशान साधना में आमिष और निरामिष दोनों भोग होते हैं। कहा जाता है कि श्मशान साधना करने के लिए श्मशान में जाते वक्त सभी प्रकार की आसुरी शक्तियों और गुरु गणेश, बटुक योगिनी आदि से आज्ञा ले और प्रणाम करना चाहिए।
जब साधक शमशान में आसन ले लेता है तो आसन लेने के बाद पूर्व की ओर शमशान अधिपति को, दक्षिण में भैरव, पश्चिम में काल भैरव और उत्तर में महाकाल को रखकर ही साधना प्रारंभ करना चाहिए। और यदि साधक चिता के समक्ष साधना करता है तो साधक को काली, महाकाली और कालरात्रि के ध्यान रखकर ही मंत्र जाप करना चाहिए तथा भोग लगाना चाहिए। मित्रों, मसान जगाने के लिए साधकों को किसी ऐसे शव को लाना होता है जो नवजवान हो तथा जलाया न गया हो तो उसे ज्यादा उत्तम माना जाता है। जिस दिन शमशान जगाना होता है उस दिन जहां बकरा काटा जाता है वहां से एक सामान लाना होता है। लेकिन शमशान जगाने से एक दिन पहले श्मशान से जाकर यह आज्ञा लेना पड़ता है कि कल तुम्हें जगाना है, फिर उसके अगले दिन सभी सामग्री को लेकर श्मशान में जाना होता है और विधिवत साधना किया जाता है। साधक को मसान जागरण मंत्र को श्मशान में दस शून्य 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 बार सिद्ध करना होता है और अमावस की रात में मुर्दे की खोपड़ी पर यंत्र लिखकर सिद्ध करना होता है। साधना के समय जब मुर्दे की खोपड़ी से आवाज आने लगती है तो ऐसा समझा जाता है कि मंत्र सिद्ध हो चुका है। मित्रों, और जानकारी के लिए आपको बता दूं कि औघड़ तांत्रिक को आपने तो जरूर देखा होगा। अगर देखे होंगे तो आपको यह भी मालूम ही होगा कि उन लोगों के पास एक लगभग आधे हाथ की साइज का एक हड्डी रहता है। इस हड्डी को मसान बोला जाता है। तांत्रिक लोग इस मसान से बातें करते हैं, ये एक सौ परसेंट सत्य बातें हैं। जब तांत्रिक लोग इस मसान को अपने कान के पास ले जाते हैं तो उसमें से एक सूक्ष्म ध्वनि निकलती है जिसे केवल वही सुन सकते हैं। वह मसान उस तांत्रिक को वहां पर आए सभी व्यक्ति के समस्या का समाधान बताता है और यही कारण है जिससे तांत्रिक सभी लोगों की परेशानियों को दूर करने में सक्षम रहता है। नमस्कार मित्रों, दैवीक शक्तियां चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मित्रों, आज हम एक विशेष प्रयोग सिद्धि के विषय में बात करेंगे। यह एक भयंकर शमशानी तांत्रिक प्रयोग है, क्योंकि श्मशान में इसकी सिद्धि की जाती है, इसलिए यह बहुत ही प्रबल, शक्तिशाली और कोई भी कार्य कर सकने की शक्ति रखने वाला प्रयोग माना जाता है। इसे हम तामसिक शमशान सिद्धि और श्मशान जागरण के नाम से जानते हैं। श्मशान को जगाने के लिए इस तरीके का प्रयोग किया जाता है। इस साधना को करने से पहले यह निश्चित करना होता है कि साधक गुरु मंत्र का अनुष्ठान पूरा कर चुका है।
इसके अलावा उसने कम से कम दस महाविद्या में से किसी एक महाविद्या की संपूर्ण साधना पूरी तरह की हो, ताकि उसके अंदर इतना आत्मबल और ऊर्जा मौजूद हो कि उसे किसी भी प्रकार का कोई भी किसी प्रकार की बुरी शक्तियों का प्रभाव उसे अपने नियंत्रण में ना ले ले। इस बात का विशेष ख्याल रखना होता है, तभी यह प्रयोग करने के लिए तैयार हो। और बिना गुरु से आज्ञा लिए और उनकी देख रेख में ही यह साधना करनी चाहिए, क्योंकि यह कोई साधारण साधना नहीं है। एक बार जब शमशान जागृत हो जाता है तो फिर उसको नियंत्रित करने की शक्ति साधक में होनी चाहिए, अन्यथा उसकी लाश ही उस स्थल से वापस आ पाती है। इसको जगाने के लिए विशेष कृत्यों का प्रयोग किया जाता है। यह एक भयानक साधना मानी जाती है। मजबूत दिल वाले ही इस साधना को करने का साहस बटोर सकते हैं। आपको इस साधना की ओर अग्रसर होने से पहले हर प्रकार से तैयार होना चाहिए। इससे कोई भी कार्य त्वरित रूप से किया जा सकता है और दुनिया में ऐसा कोई कार्य नहीं है जो इसके बाद व्यक्ति ना कर पाए। शमशान स्वयं में भयभीत करता है और तब यह और भी अधिक खतरनाक हो जाता है। जब वहां उपस्थित सारी आत्मा जागृत अवस्था में आ जाती हैं और उनको साधक नियंत्रित कर अपने कार्य सौंप देता है। इस साधना के विषय में हम पूर्व काल में बहुत सुने हैं। इसमें सफल होने वाला साधक कई सारी सिद्धियां एक ही साथ प्राप्त कर लेता है। लेकिन बाल बच्चेदार घर परिवार में रहने वाले व्यक्तियों के लिए यह साधना नहीं है, क्योंकि साधना के उपरांत साधक के साथ में यह सिद्धियां रहने लगती हैं और तब ऐसे साधक को अपने जीवन और खास तौर से पारिवारिक जीवन में सुखी रहना उसका मुश्किल रहता है, क्योंकि ऐसी शक्तियां परिवार के अन्य सदस्यों के ऊपर भी प्रभाव डालती है। इसको करने से पहले व्यक्ति पूरी तरह सांसारिक बंधनों को त्याग दें, तभी ऐसा प्रयोग करने जाए। सबसे पहले अपने गुरु से गुरु मंत्र का पूरा अनुष्ठान प्राप्त कर लेना चाहिए, फिर दस महाविद्या में से एक महाविद्या की सिद्धि प्राप्त कर लेना चाहिए। इतना करने के बाद अब साधक इस कार्य के लिए उतना आत्मबलशाली हो चुका होता है कि वह शमशान में साधना कर सकता है। इस साधना को कैसे किया जाता है, आइए इस विषय में जानते हैं। मित्रों, यह साधना को करने के लिए किसी भी माह की कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी यानी तेरहवें दिन से लेकर अमावस्या तक अर्धरात्रि में श्मशान के मध्य में जहां पर भी शमशान स्थित हो, और अगर यह शमशान 500 वर्ष से अधिक पुराना है तो यह और भी ज्यादा अच्छा माना जाता है।
साधक शमशान में जाता है, पश्चिम दिशा की ओर मुंह करके बैठ जाता है। आसन लगाने के बाद भगवान शिव का स्मरण करता है और लोहे के चिमटे से अपने चारों ओर एक सुरक्षा घेरा खींचकर सुरक्षा चक्र बनाता है। यह सुरक्षा साधक को शमशान की आसुरी शक्तियों से रक्षा करती है। उसके पश्चात साधक गुरु के द्वारा दिए गए गुप्त मूल मंत्र का जप करता है। इसके उच्चारण से और इस मंत्र को सिद्ध करने पर शमशान जागृत हो जाता है। शमशान में जितनी भी आत्माएं रहती हैं, वह सभी जागृत होने लगता है। गुरु के द्वारा प्राप्त गुप्त मंत्र को जपने के बाद साधक किसी भी शुक्रवार के दिन आधी रात में स्नान करके दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके बैठ जाता है। शरीर पर पूरे सफेद कपड़े पहने कर और अपने चारों ओर दीपक जलाकर रखता है और ध्यान मंत्र से ध्यान करता है। ध्यान करने के पश्चात साधक गुप्त मंत्र का जाप प्रारंभ करता है। इस मंत्र को किसी भी माला से जाप किया जा सकता है। इस मंत्र को पढ़ने के बाद जागरण के लिए साधक तैयार हो जाता है। इसे शमशान जागरण सिद्धि कहा जाता है। साधक जब सारी सिद्धियां प्राप्त कर लेता है और मंत्र पूरी तरह से जागृत हो जाती हैं, तब बारी आती है इसका प्रयोग करने की। इस सिद्धि को प्रयोग में लाने के लिए सबसे पहले साधक शमशान में जाता है और शमशान को शमशान जागृत मंत्र से जागृत कर लेता है। फिर आसुरी शक्तियों से काम लेने के लिए उसे जगाता है और उससे वचन लेता है। उसको भोग देने के लिए मांस और मदिरा को अपने साथ ले जाता है। अगर वे ऐसा नहीं करते हैं तो जैसे ही आसुरी शक्तियां साधक द्वारा साधित कार्य करके लौटता है और उस वक्त यदि साधक उन्हें भोग देने में देरी करता है तो फिर साधक को उनके हमले से कोई भी नहीं बचा सकता, क्योंकि कार्य करने के बाद इन्हें तीव्र भूख लगती है और उस वक्त इन शक्तियों को भोग देने में देरी नहीं करनी चाहिए। जो भी काम आप इन्हें सौंपेंगे वह यह सारी आत्माएं आपका पूरा करेंगे। इसमें कई तरह के पिशाच, भूत प्रेत, विभिन्न प्रकार की चुड़ैल इत्यादि कई तरह की शक्तियां सम्मिलित रहती हैं। कहते हैं शमशान जागृत करने वाला साधक अतुलनीय बलशाली होता है और इसको कोई नहीं रोक सकता। ऐसे साधक को केवल वही रोक सकता है जिन्होंने दश महाविद्या और महामंत्र का जाप किया हो, जिसने स्वयं माता जगदम्बा, भगवान शिव या भगवान विष्णु, गणेश और सूर्य की मूल साधना की हो। इनके अतिरिक्त कोई भी साधक को नहीं रोक सकता है। इसमें इतनी अधिक शक्ति होती है।
क्योंकि इसमें साधक एक साथ एक आत्मा नहीं बल्कि कई हजार आत्माएं साधक का कार्य करने के लिए निकलती है। उस क्षेत्र में जितनी भी आत्माएं निवास करती हैं वह सारी की सारी जागृत हो जाती है और फिर वह साधक उनके सामने जो भी कार्य सौंपता है, चाहे वह मारण, मोहन, वशीकरण, उच्चाटन इत्यादि हो, वह सारे कार्यों को कर डालती है। इस प्रकार की साधनाओं का प्रयोग सबसे ज्यादा मारण तंत्र में किया जाता है, लेकिन यह सारे तंत्र अच्छे नहीं माने जाते हैं, क्योंकि इन शक्तियों का स्वभाव बुरा ही होता है। इसलिए अच्छा साधक ऐसी साधना करके अपना परलोक ना बिगाड़े, क्योंकि आप शक्तियों के आनंद में किसी का अहित कर रहे हैं, वह तो उसका फल भी आपको इस जन्म में अथवा अगले जन्म में भुगतना पड़ेगा। इसीलिए ऐसी साधनाओं के विषय में मैं ज्ञान नहीं देता, लेकिन यहाँ पर जानकारी के लिए मैं आपको इसके कुछ गुप्त रहस्य को बताया हूँ। यह एक तांत्रिक साधना है जो शमशान जागरण सिद्धि के नाम से जानी जाती है और इसकी सिद्धि प्राप्त कर साधक सभी प्रकार के तांत्रिक कार्यों को करने में सक्षम माना जाता है। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मित्रों, कर्ण पिशाचिनी के विषय में लगभग सभी तांत्रिक जानते हैं। यह एक ऐसी यक्षिणी है जो पिशाचिनी स्वरूप में आपके कानों में आकर अथवा विचारों एवं संकेतों के माध्यम से आपके प्रश्नों के जवाब देती है और इसके माध्यम से आप किसी भी प्रकार की समस्या का हल जान लेते हैं। लेकिन इस साधना को करने वाला व्यक्ति ईश्वर को कदापि प्राप्त नहीं कर सकता है। समय के अनुसार उसका पतन हो जाता है। मित्रों, आज हम आपको कर्ण पिशाचिनी साधना के बारे में ही जानकारी देने वाले हैं और इसको सिद्ध करने के तीन विशेष विधि को बताने वाले हैं, तो आप सभी वीडियो में अंत तक बने रहे। मित्रों, यह साधना अत्यंत ही खतरनाक है, इसलिए सावधानी पूर्वक पहले अपने गुरु मंत्र को या किसी योग्य गुरु के माध्यम से अपने मुख्य देवता की साधना को संपूर्ण कर लेना चाहिए, उसके बाद ही इसकी साधना करनी चाहिए। कर्ण पिशाचिनी के बारे में ऐसा मान्यता है कि जो भी यक्षिणी देवलोक से निष्कासित होकर पृथ्वी पर भटक रही है, उन्हीं में से किसी शक्ति को मंत्रों के माध्यम से पकड़ लेने और उसे अपने अनुरूप बनाने की एक प्रक्रिया है।
इसके मंत्र की साधना से व्यक्ति भूतकाल और वर्तमान काल की सभी बातें जान लेता है और अगर वर्षों तक इसकी साधना की जाती है तो भविष्य की घटनाएं भी व्यक्ति जानने लगता है। बहुत से विद्वानों का मानना है कि कर्ण पिशाचिनी एक भोग योनि है। व्यक्ति अपने कर्म अनुसार इस योनि में आता है और अपने कर्म को भोगता है। यह बहुत ही शक्तिशाली योनि है। कर्ण पिशाचिनी को सिद्ध करना और उसको अपने कंट्रोल में रखना बहुत ही कठिन होती है। इसको संभालना सबके बस की बात नहीं है। मित्रों, नए साधकों के लिए यह साधना खतरनाक हो सकती है, इसलिए साधना करने के पूर्व अपने कुल गुरु से परामर्श अवश्य ले लें। मित्रों, पिशाचिनी की साधना का अनुष्ठान वैदिक और तांत्रिक दोनों ही विधियों से किया जा सकता है। इसे एक गुप्त त्रिकालदर्शी साधना माना गया है जो 11 या 21 दिनों में पूर्ण होती है। यह साधना करने वाला व्यक्ति थोड़े समय के लिए त्रिकालदर्शी बन जाता है। इसे सामान्य विधि विधान से संपन्न नहीं किया जा सकता है, बल्कि इसकी साधना करने वाले में इसके प्रति घोर आस्था, आत्मविश्वास और असहजता को झेलने की अटूट व अटल क्षमता होनी चाहिए। यही कारण है कि इसे सामान्य व्यक्ति को करने से सख्त मना किया जाता है। कर्ण पिशाचिनी साधना विधि। मित्रों, इसके साधना के समय काले वस्त्र धारण करें एवं साधना काल में अनुचित वार्तालाप न करें, निराहार रहें एवं स्त्री गमन से हर स्तर पर दूर रहें। इसके विद्वान एवं सिद्ध तांत्रिकों के अनुसार कड़े नियमों के पालन में थोड़ी भी कमी या त्रुटि नहीं होनी चाहिए। ऐसा होने पर इसका नकारात्मक प्रभाव भी पड़ सकता है और लाभ के स्थान पर हानि उठानी पड़ सकती है। मूल रूप से यह कहा जाता है कि इस साधना को कोई भी साधक को अकेले नहीं करना चाहिए, कोई योग्य गुरु, विशेषज्ञ तांत्रिक साथ में होना चाहिए। इस साधना को करने की कुछ विधियां निम्न हैं, आइए उसे जानते हैं। पहली विधि। मित्रों, 11 दिनों तक चलने वाले कर्ण पिशाचिनी की साधना के लिए रात या दिन को चौघड़िया मुहूर्त के दौरान पीतल या कांसे की थाली में उंगली के द्वारा सिंदूर से त्रिशूल बनाएं और फिर शुद्ध गाय का घी और तेल के दो दीपक जलाएं और उसका सामान्य पूजन करें।
उसके बाद 1100 बार बताए गए मंत्र का जाप करें। इस प्रयोग को कुल 11 दिनों तक दोहराने से कर्ण पिशाचिनी सिद्ध हो जाती है। मंत्र इस प्रकार हैं। नमः कर्ण पिशाचिनी अमोघ सत्यवादिनी मम कर्णे अवतरावतर अतीता नागतवर्त मानानी दर्शय दर्शय मम भविष्य कथ्यकथय ही कर्ण पिशाचिनी स्वाहा। दूसरी विधि। इस विधि को अक्सर होली, दीपावली या ग्रहण के दिन से शुरू किया जाता है और इसकी पूर्णाहुति 21वें दिन होती है। प्रयोग के लिए आम की लकड़ी के बने तख्ता पर अनार की कलम से दिए गए मंत्र को 108 बार लिखते हुए उच्चारण किया जाता है। एक बार लिखने के बाद उसे मिटाकर दूसरा लिखा जाता है। अंतिम बार इसकी पंचोपचार विधि से पूजा की जाती है और फिर एक एक शून्य शून्य बार मंत्र का स्पष्ट उच्चारण के साथ जाप किया जाता है। मंत्र इस प्रकार हैं। ओम नमः कर्ण पिशाचिनी मत्कारिणी प्रवेशे अतीतनागत वर्तमानानि सत्यं कथय में स्वाहा। तीसरी विधि। इस प्रयोग के लिए ग्वार पाठे को अभिमंत्रित कर उसके गूदे को हाथ और पैरों पर लेप लगाया जाता है। यह प्रयोग भी 21 दिनों का है तथा प्रतिदिन 5000 जाप किया जाता है। इसकी 21 दिनों में सिद्धि के बाद कान में पिशाचिनी की आवाज स्पष्ट सुनाई देती है। मंत्र इस प्रकार हैं। ओम हरि नमो भगवती कर्ण पिशाचिनी चंडवेगिनी वद वद स्वाहा। मित्रों, यह विधि आधी रात को कर्ण पिशाचिनी को एक देवी के रूप में स्मरण करके किया जाता है। इसे सबसे अधिक पवित्र और महत्वपूर्ण माना गया है। मान्यता है कि वेद व्यास ने इस मंत्र को सिद्ध किया था। सबसे पहले मंत्र की पूजा ओम अमृत कुरु कुरु स्वाहा लिखकर करनी चाहिए। उसके बाद मछली की बलि देने का विधान है, जो गुप्त मंत्र के साथ किया जाता है। मंत्र ओम कर्ण पिशाचिनी दग्धमीन बलि गृहण गृहण मम सिद्धि कुरु कुरु स्वाहा। इस विधान के पूर्ण होने के बाद दिए गए मंत्र का जाप पांच हजार बार करना चाहिए। ध्यान रहे, पूरी प्रक्रिया प्रातः सूर्योदय से पहले पूर्ण हो जाए। इसकी पूर्णाहुति तर्पण मंत्र ओम कर्ण पिशाचिनी तर्पयामि स्वाहा से की जाती है। यह प्रयोग कुल 21 दिनों में संपन्न होता है।
मित्रों, इस साधना से व्यक्ति अनगिनत लाभ प्राप्त कर सकता है। खासतौर से प्रश्नों के जवाब के माध्यम से धन कमाने के लिए आसान हो जाता है, लेकिन बिना किसी योग्य गुरु और गुरु मंत्र की पूर्ण अनुष्ठान किए बिना इसकी साधना करना खतरनाक साबित हो सकता है। व्यक्ति का मानसिक संतुलन बना रहे यह आवश्यक है, क्योंकि कान शरीर का महत्वपूर्ण अंग है। इसके माध्यम से शरीर का बैलेंस भी बिगड़ जाएगा, जबकि कर्ण पिशाचिनी कान से संबंधित ही शक्ति है। इन सभी प्रयोगों के माध्यम से हम कर्ण पिशाचिनी नाम की यक्षिणी को हम सिद्ध कर लेते हैं। जब साधना कम दिनों की होती है तो वह पिशाचिनी स्वरूप में सिद्ध होती है, और जब यही साधना बढ़ जाती है तो यक्षिणी स्वरूप में सिद्ध होती है। अगर इसकी साधना एक या दो वर्ष से अधिक की जाती है तो यह योगिनी स्वरूप में भी सिद्ध होती है, लेकिन इसका स्वरूप सदैव नकारात्मक ही होता है। इसलिए सावधानी पूर्वक ही इसकी साधना करनी चाहिए और अपने नियंत्रण में सदैव इस शक्ति को रखना चाहिए, ना कि आप इसके नियंत्रण में हो जाएं। मित्रों, मानव जीवन का लक्ष्य है मोक्ष पाना और भगवान की ध्यान साधना करना। गीता में श्री कृष्ण जी स्वयं कहते हैं कि जो व्यक्ति जिसकी पूजा, साधना और ध्यान करता है वह मृत्यु के उपरांत उसी योनि को प्राप्त होता है। भूत को पूजने वाले भूत को प्राप्त होता है, पितर को पूजने वाले पितर को, पिशाच को पूजने वाले पिशाच को तथा ईश्वर को पूजने वाले ईश्वर को प्राप्त होते हैं। श्री कृष्ण के इस कथन को हमेशा याद रखना चाहिए। काली अंधेरी आधी रात का वह समय जब गहरी नींद में होते हैं और जीव जंतुओं की रहस्यमय आवाजें मन में डर भी पैदा करती हैं। उस समय अघोरी तांत्रिकों द्वारा की जाती है शव को साधने की यह प्रक्रिया। हम सोते हैं तब जागता है पूरा श्मशान, वह श्मशान जहां दिन के उजाले में जाने से भी रूह कांपती है, वहीं लगता है अघोरी तांत्रिकों और आत्माओं और शवों का मेला, और होती है शव की साधना। आखिर क्या है यह शव साधना, कैसे और क्यों की जाती है, क्या होता है इस दौरान, आइए आप सभी को इस साधना से परिचित करवाते हैं। मित्रों, अघोरियों द्वारा खास तौर पर श्मशान में तीन प्रकार की साधनाएं की जाती हैं, जिनमें शमशान साधना, शव साधना और शिव साधना शामिल हैं। प्रमुख रूप से इन साधनाओं को अघोरी प्रसिद्ध शक्तिपीठों जैसे कामाख्या शक्तिपीठ, तारापीठ, बगुलामुखी या भैरव आदि स्थानों पर करते हैं। इन साधनाओं को करने के अलावा संसार में इनका कोई और लक्ष्य नहीं होता और साधना के बाद या अन्य समय में ये अघोरी हिमालय के जंगलों में निवास करते हैं।
इन्हें साधारण तौर पर देखा भी नहीं जा सकता, ना ही ये अघोरी तांत्रिक समाज में शामिल होते हैं। परंतु सिंहस्थ या, या कुंभ के समय इनके दर्शन आसानी से किए जा सकते हैं। शव साधना का अर्थ है श्मशान में स्वयं के शरीर की अनुभूति को शव के समान निःसत्व करके अपने उद्देश्य की मानसिक रूप से साधना करना है। अघोरियों द्वारा की जाने वाली श्मशान साधना में श्मशान को जगाकर साधना की जाती है। शव साधना के लिए किसी शव का होना आवश्यक है। अघोरी यदि पुरुष है तो उसे साधना के लिए स्त्री के शव की आवश्यकता होगी और यदि अघोरी स्त्री है तो शव साधना के लिए पुरुष का शव आवश्यक है। परंतु शव का चयन करते समय इस बात का विशेष ध्यान रखना आवश्यक है, शव किस श्रेणी का है। किसी चांडाल दुर्घटना में मरे हुए व्यक्ति या फिर अकारण मरने वाले युवा का शव शव साधना के लिए अधिक उपयुक्त माना जाता है। शव साधना विशेष समयकाल में और भी महत्वपूर्ण हो जाती है। कृष्ण पक्ष की अमावस्या या शुक्ल पक्ष अथवा कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी वाले दिन यह बेहद महत्वपूर्ण होती है। इसके साथ यदि मंगलवार का संयोग हो तो यह सोने पर सुहागे के समान है। कहा जाता है कि शव साधना आसान नहीं है। इस साधना को करते समय श्मशान में कई दृश्य और अदृश्य बाधाएं आती हैं, जिन्हें हटाना एक सिद्ध और जानकार अघोरी अच्छी तरह से जानता है। साधना के पूर्व ही अघोरी को संबंधित स्थान को भूत प्रेतों और अन्य बाधाओं से सुरक्षित रखना होता है, ताकि वे साधना के बीच में विघ्न पैदा न कर सके। इसके लिए अग्नि तो होती ही है और अघोरी मंत्रोच्चार करते हुए आसपास एक लकीर खींचते हुए एक घेरा बनाते हैं और साथ ही तुतई बजाते हैं, जिससे भूत प्रेत या कोई भी बाधा प्रवेश न कर सके। इसके बाद विधि विधान से साधना आरंभ की जाती है। जिस शव की साधना की जानी है उसे स्नान करवाकर कपड़े से पोंछकर उस पर सुगंधित तेलों का छिड़काव किया जाता है। लाल चंदन का लेप किया जाता है। शव के उदर पर यंत्र बनाकर उदर पर बैठकर यह साधना की जाती है। साधना में लगातार मंत्रोच्चार और क्रिया जारी रहती है। शव साधना में विशेष बात यह है कि यह साधना उपयोग किए जा रहे शव की मर्जी से होना आवश्यक है, अन्यथा यह मुसीबत भी बन सकती है। चारों दिशाओं में रक्षा हेतु गुरु, बटुक भैरव, योगिनी और श्री गणेश की आराधना भी की जाती है। भैरव और भैरवी की साधना भी इसमें आवश्यक मानी जाती है। वहीं सभी दिशाओं के दिक्पाल की आराधना भी आवश्यक है। भोग स्वरूप बकरे या मुर्गे बलि देने के साथ ही शराब चढ़ाना भी अनिवार्य होता है।
मुर्गे की कर।
शव को भी यह चीजें अर्पित की जाती है। कुछ ही समय में देखते ही देखते यह भोग समाप्त हो जाता है। इस साधना के पूर्ण होते होते मुर्दा या शव भी बोलने लगता है। साधना पूर्ण होने पर साधक वह सिद्धि प्राप्त कर लेता है जिसके लिए वह शव साधना कर रहा था। आधी रात बीतते बीतते शव की आंखें भी विचलित होने लगती है और उसके शरीर में कई परिवर्तन एक साथ देखे जा सकते हैं। लेकिन इन भयावह और खतरनाक दृश्यों को देखते हुए भी साधक का मन लक्ष्य से नहीं हटना चाहिए। उसे मंत्रोच्चार जारी रखने होते हैं ताकि साधना को पूर्ण किया जा सके।